Welcome to our channel. आइए जानते हैं हिमाचल से जुड़ी हुई कुछ बड़ी खबरों के बारे में। हिमाचल की ब्रेकिंग न्यूज़, रोजगार समाचार, कोरोना मौसम और राजनीति से जुड़ी सभी खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आप लोगों के लिए नई वैकेंसी की अपडेट प्रोवाइड करें तो इंडियन नेवी में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। 248 वैकेंसीज यहाँ भरी जाएंगी। ट्रेड्समैन की वैकेंसी रहेंगी, सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रहेगी। क्वालिफिकेशन टेंथ पास, साथ में आईटीआई डिप्लोमा रहेगा। आवेदन करने के लिए आयु अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष, साथ में S C S T O B C को आयु में छूट भी रहेगी। यहाँ पर जो है two hundred five rupees application fees रखी गई है। S C S T ex serviceman और वीमेन के लिए किसी तरह की कोई फीस नहीं है। फ्री ऑफ कॉस्ट आप आवेदन कर सकते हैं। सात फरवरी से रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं और छः मार्च दो हज़ार तेईस तक ऑनलाइन इन वैकेंसी के लिए रजिस्ट्रेशन चलेगा। तो इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, आप लोगों की फिटर, इंस्ट्रूमेंटल मैकेनिक, मशीनिस्ट, इस तरह की वैकेंसीज आप लोगों की रहेंगी। तो आप इन वैकेंसी के लिए जरूर आवेदन करें। टेंथ पास या आईटीआई की आवेदन करें। आप हमारी official website SSC job finder से इन वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन लिंक और अप्लाई लिंक दोनों ही प्राप्त कर सकते हैं। इस वक्त की बड़ी खबरें, हिमाचल प्रदेश के कर्मचारियों को डीए की अपडेट प्रोवाइड करें तो होली के बाद सरकारी कर्मचारियों के डीए में वृद्धि हो सकती है। बात करें तो हिमाचल के कर्मचारियों को इस समय इकतीस परसेंट डीए ही दिया जा रहा है, जबकि केंद्रीय कर्मचारियों को अगर बढ़ोतरी हो जाए तो अड़तालीस प्रतिशत तक डीए मिलेगा। सरकार हिमाचल प्रदेश के कर्मचारियों का डीए बढ़ाने की तैयारी में है। ऐसे में अगर कर्मचारियों के डीए में पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है तो फिर एचपी कर्मचारियों को छत्तीस परसेंट तक डीए दिया जाएगा। एचपीएसएससी की अपडेट प्रोवाइड करें तो एचपीएसएससी अभी भी सस्पेंड ही पड़ा है। एचपीएसएससी से जो लैपटॉप हार्ड डिस्क बरामद हुए हैं, पेन ड्राइव बरामद हुआ है, इसकी पचहत्तर प्रतिशत तक फॉरेंसिक जांच पूरी कर ली गई है। चूँकि इस पेन ड्राइव और हार्ड डिस्क में हजारों ही वेबसाइट्स से रिलेटेड डाटा उपलब्ध है, इसलिए इसकी जांच में थोड़ा और समय लग सकता है। तो कुछ एक समय के बाद एचपीएसएससी में जांच पूरी हो जाएगी। ऐसे में मुख्यमंत्री बड़े फैसले ले सकते हैं। जिन लोगों ने ये पेपर लीक का कांड किया है, इन लोगों के ऊपर बिजली गिर सकती है। और जो पुरानी भर्तियां लोग पैसे देकर नौकरियों में आए हैं, इनकी नौकरियों के ऊपर भी सरकार बड़े और अहम फैसले ले सकती है। शिक्षा विभाग में पहली रिव्यू बैठक के बाद शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा, हिमाचल प्रदेश में बारह हजार से भी ज़्यादा jbt, TGT, pgt की भर्तियां जल्द शुरू होंगी। करुणामूलक भर्तियों की बात करें तो करुणामूलक के इस समय तीन हजार से भी ज़्यादा केस पेंडिंग पड़े हैं। ऐसे में सरकार करुणामूलक परिवारों के आश्रितों को जल्द नौकरी देने के लिए भी बड़े फैसले ले सकती है। आउटसोर्स कर्मियों की अपडेट प्रोवाइड करें तो आउटसोर्स कर्मियों के एक प्रतिनिधि मंडल मुख्यमंत्री जी से मिला है और उन्होंने अपनी स्थायी पॉलिसी मनाने के लिए सरकार से आग्रह किया है।
नए रिजल्ट की अपडेट प्रोवाइड करें तो Atal medical research university Nerchowk Mandi के द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी के लिए जो है रिजल्ट जारी किया है और इस रिजल्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दिया है। नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत अटल मेडिकल रिसर्च यूनिवर्सिटी में कुछ एक कैंडिडेट ने जो है वो ब्रिज कोर्स के लिए आवेदन किया है। तो जिन कैंडिडेट्स का छः महीने के ब्रिज कोर्स के लिए चयन हुआ है, उनकी सिलेक्शन लिस्ट का जो लिंक है ये भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आपका जो ये ब्रिज कोर्स है नेशनल हेल्थ मिशन से रिलेटेड, इसे इग्नू के माध्यम से कराया जाएगा। महिलाओं के लिए पंद्रह सौ रुपये की अपडेट प्रोवाइड करें तो लगभग जुलाई महीने से महिलाओं को प्रथम चरण की ये राशि मिलने भी शुरू हो जाएगी। लगभग दस लाख से ज़्यादा महिलाओं को प्रथम चरण में सरकार ये लाभ देगी। एचपीयू की अपडेट प्रोवाइड करें तो एचपीयू में फर्स्ट ईयर में लगभग 80 परसेंट तक छात्र फेल थे और जिन फेल छात्रों ने रिवैल्यूएशन भरी थी इनके रिवैल्यूएशन का रिजल्ट कम्प्लीटली नहीं आया है। कई छात्रों ने जैसे तीन सब्जेक्ट के लिए रिवैल्यूएशन भरी है तो उनका एक ही सब्जेक्ट का रिवैल्यूएशन का रिजल्ट शो कर रहा है, बाकियों का रिजल्ट शो नहीं कर रहा। ऐसे में जो फेल छात्र हैं पहले से ही परेशान हैं और रिवैल्यूएशन का रिजल्ट जो है वो स्पष्ट ना होने से काफ़ी छात्र मानसिक परेशानी से गुजर रहे हैं।